वाट टा सोट अस्तराम अलेकम गाइज वेलकम टू माइन यूव लोग तो आज के उटो कमें से अभी साम के बिजने मालेश है गाह में आए तो गाह में कोई नहीं दिख रहा है आज लगबग गाहों कोई आस्क्रा समझें कोई दावत है तो भाई लोग सब बैंग गयोंगे हम भी जाएंगे साम को वस्पिटल का बाहर का विव तो अभी जा रहे हैं घर पर वस्पिटल में एक स्टाप थे उनका कुछ काम था वो गाहम में गहें तो मैं अकेला बोल रोड़ा था तो मैं अब जा रहा हूं घर पर फिर निशाला मगरीब की नमाज अदा करके जाएंगे दावत पर भाई का कौल आ गया था उनको बेला मेने की नमाज पढ़के फिर चलते हैं तो अब जाते हैं मस्टिद में और मगरीब की नमाज अदा करते हैं अलहमदलिल्ला दावत से वाबिस आगे थे घर पर तो आज एक जुम्या का दिन अलहमदल्ला अभी जा रहें मस्टिद में जुम्या के नमाज अदा करने के बाद जो सौने की हैबिट पढ़ी हुए उसको काई पर रखा कर जाके सो गए थे अभी आएं मस्टिद में आज क कर आगा माँक उopen परसा तो नहीं होरी है आज चांज सेथे 50 परशेंट की परसाद हो सकती है आसपाद इल्लाक। में तो बरसाद हैं, मगर यहां पर तो इतनी हैं यहांब सरी बात दल दिखाए दे रहे हैं मैं जिसे ढून रहा तो आखिर मिल चुका है गाह में कोई नहीं दिख रहा था मैंने सचा वहाँ पर कोई नहीं कोई जरूर होगा एक कजन मिल चुक है एक अंदर के मस्टिद के अंदर बेठे हैं वह बाहर आते हैं फिर एक पाड़ इस जीरा पापा आई दुनिया को बूल तो यहां बजीरा पापर पार्टी हो रही है अब वो कजन आए बार फिर थोड़ा राउंड उप करते हैं गाहों का अभी हम बेट कर उनका इंतिजार कर रहे हैं तो गाहों के बज़रग बच्चे जवान सभी आ चुके हैं और यहां पर चलदा किर्केट क्या आले सेयद सा हमारे बज़र अंकल सफेद बाल आ चुके हैं तो यह बज़रग हुए और सामने बच्चे हैं और यह जवान भी किर्केट खिल लाएं यहां भी अपने दुन में मसते हैं कोई फिकर नहीं दुनियादारी क्या चल लाए है तो अब दूसरे किर्केटर की बारी है अब बहुत एक्साइटेट है क्यों चका मेरा जिल्दा की प्रफटा है यहां जा रहा है लडगी यह क्या लिया है तुन्हें किसकी गड़ी है भूल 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 अब आप इस गर जा अप इस गर जा अप इस गर जा अप इस गर जा अब कोलिंग पार्टी करेंगे थोड़ा अनको एंजा जी बिले हमारे बेस्ट में ठक जोके हैं अब गुड़ी याद इस अबरी से ठंडे का इंतजार हो रहा है है यह को ठंडा पीने के लाज जुके हैं बागे बागे आज से आ रहे थे खेट से मुझे लग रहा थे यह क्यों आए इनका स्रीफ लाल ठंडे की ती और किसी कि रही थी मारसा आपका गिल्यास लेकर आना अब सब बैटे दभाई लग और पूरा असमा ना भी काले काले बादल से घरता हो दिख रहागा बिजलियां भी चमक रही है अब बशाद हो सकती है थोड़ थोड़ी तो नमीन पर गिर रही है कमरे में सोया गवा था बशाद का मौसम बना गवा था तो कमरे में सोने का प्लान किया मगर घर में का रंग सो नहीं पया अभी टाइम वह साड़े बारा पचे तो विस्तर यह लेकर उपर आ गया हूं अभी तो एक दब मौसम साफ हो चुका है तारे पी निकल चुके हैं तो आज को लोग यह पर खत्म करते हैं वीडियो पसंदार लाइक कर देना चैनल को सब्स क्युके हैं